नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 को लेकर के। तो आपको हम बताते चले, झारखंड में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा एक बार बहुत ही जल्द आपकी होने जा रही है। यदि आप सभी अब तक तैयारी में नहीं जुड़े हुए हैं और इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ पर झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा की जब विज्ञापन आएगी तब हम तैयारी करेंगे, तो आप सभी के लिए यह बहुत ही खराब बात होगा। क्योंकि आपको हम बता देते हैं, अभी जो झारखंड की स्थिति चल रही है उसमें यह है कि आपको एक महीना के अंदर भी परीक्षा करवा दिया जाएगा, ठीक है। अब रही बात कि यहाँ पर देखिए, एक बार तो झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा बहुत जल्द होने जा रही है। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर कि सहायक आचार्य का परीक्षा, जेपीएससी का परीक्षा, सीडीपीओ का परीक्षा, जेपीएससी, आपने देखा तमाम परीक्षाएं जो है एक से डेढ़ महीना के अंदर फॉर्म भरवा करके ले लिया गया है। तो आपका भी परीक्षा इसी तरह से होने जा रहा है, ठीक है। अब रही बात कि अब देखिए, आपकी तैयारी के लिए आपके बाजार में बहुत से लोग आ चुके हैं, बहुत से इंस्टीट्यूट आ चुके हैं, बहुत से किताबें आ चुकी हैं, लेकिन आपको जज करना है, आपको सर्टिफिकेट लेना है, तो हम कहाँ जाएं और कैसे तैयारी करें, ठीक है। तो देखिए, इसके लिए किसी के बोलने से नहीं, आप यहाँ पर अभी तक जितनी परीक्षाएं हो रही है आप उसको एक बार उठा करके सिर्फ प्रश्न पत्र को देखिएगा तो आपको खुद पता चल जाएगा कि हमें क्या पढ़ना चाहिए और नहीं पढ़ना चाहिए। तो देखिए, अभी बहुत सारे जो है यहाँ पर सेफ लूसेंट और आर एस अग्रवाल की किताबों को जो यहाँ पर एसएससी का रहता है उसके सिलेबस को आप लोग कंप्लीट करते हैं, जो कि यहाँ पर लोग फेल्यूर हो रहे हैं, फेल हो रहे हैं। और आप और आशंका है कि आप भी यहाँ पर फेल कर सकते हैं अगर वही प्रक्रिया को अपना रहे होंगे। तो करना क्या होगा कि जिससे मेरा 101% रिजल्ट हो जाए, तो आपका 101% रिजल्ट होने के लिए आपको यहाँ पर ज़रूरी है जैक एग्जाम ले रहा है ना, तो जैक की किताब को आप पढ़ेंगे। जैक की किताब आप सिक्स टू टेन तक का जो सरकारी विद्यालय में उपलब्ध है जेसीईआरटी का, उसको यदि आप यहाँ से पूरे एकदम एक लेवल में देख लेते हैं तो आपको 100% श्योर शॉट है कि यहाँ से आपका 80% मार्क्स जो है आप अपने एग्जाम में ले करके जाइएगा। लेकिन अगर इधर उधर का आप पढ़ रहे हैं तो आपको समझिए कि यहाँ से आप 40-50% पर ही रह जाइएगा, आपका रिजल्ट खराब हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए, हमारे तरफ से ही सलाह दी जाती है कि यदि आपके पास जैक की किताब है तो आप खुद पढ़ लीजिए, और नहीं पढ़ पा रहे हैं तो देखिए हमारे इंस्टीट्यूट में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जैक की किताब की ही तैयारी करवाई जाती है, जो कि इसके पहले आकलन का रिजल्ट बहुत ही अच्छा रहा, जिसका कोई कल्पना नहीं किया जा सकता है कि हूबहू लिखा हुआ प्रश्न हैंड रिटन नोट्स का भिड़ा था। उसके बाद देखिएगा तो आपका अभी सहायक आचार्य में भी बहुत से प्रश्न ऐसे हैं जो हैंड रिटन नोट्स यहाँ पर भिड़े हैं, ठीक है। अब रही बात कि आगे अब jtet आने वाला है, तो jtet के लिए तो 101% आपको हम गारंटी देते हैं कि अगर जीसीईआरटी टेक्स्ट बुक से नहीं आया, जैक किताब से नहीं आया, हमारा लिखा हुआ प्रश्न नहीं आया, तो आपको पैसा वापस हो जाएगा, ठीक है। तो आप 100% अपना यहाँ पर सिक्योर करने के लिए, अपना लाइफ बनाने के लिए आपको अगर jtet पास करना है तो आपको यहाँ पर जुड़ना है। अभी देखिए हमारे यहाँ पर मेगा ऑफर चलाया जा रहा है जिसमें आप जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं।
एक अगर आपको वन टू फाइव की तैयारी करना है तो उसके लिए J C R T text book से स्पेशल सिक्स टू टेन का नौ सौ निन्यानवे रुपये और यहाँ पर वन टू फाइव का भी नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन अभी यहाँ पर एक ऑफर चल रहा है हमारे यहाँ, पहले आओ पहले पाओ के तर्ज पर सौ कैंडिडेट का एडमिशन करवाया जा रहा है, जिसमें आपको वन टू फाइव के लिए पाँच सौ रुपये लगेंगे और सिक्स टू एट के लिए भी पाँच सौ रुपये अलग अलग राशि लगेगी और दोनों में देना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार रुपये यहाँ पर लग रहे हैं। तो पहले आओ पहले पाओ के तर्ज पर आप एडमिशन कर लीजिएगा। देखिए आपको बता दें, आप कहीं से भी तैयारी कीजिए, आपको J C R T text book पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना अभी झारखंड में कोई भी परीक्षा जो है वो अच्छा नहीं जा रहा है। जिन्होंने अभी भी आपको बता दे रहे हैं, यहाँ पर जो सहायक आचार्य की परीक्षा चल रही थी, उन्होंने जो यहाँ पर हमारे यहाँ से J C R T text book का लिया नोट्स और उन्होंने बहुत ही अच्छे यहाँ पर स्कोर किए हैं। लेकिन ऐसे जो यहाँ पर तैयारी कर रहे थे बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आपको बता दें फी दे दे करके भी, तो उनका भी नहीं हुआ है और अच्छा नहीं आया है। तो आप सभी अभी भी यहाँ पर समय है, आप J C R T text book से तैयारी कर लेंगे और यदि नहीं कर पाते हैं तो आप यहाँ से नोट्स सारा चीज़ परचेज करके एक बार अवश्य पढ़ लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं आज का महत्वपूर्ण क्लास।
खेती को कहा जाता है, झूम की खेती को क्या कहा जाता है? आदिवासी खेती, परती खेती, घुमंतु खेती या कोई नहीं, ठीक है। तो झूम की खेती को क्या कहा जाता है? तो झूम की खेती को जो है यहाँ पर घुमंतु खेती कहा जाता है, क्योंकि यह घूम घूम कर खेती लोग करते हैं। वैसी खेती जो एक जगह से दूसरे जगह पर घूम घूम कर खेती करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ठीक है। झूम की खेती, घुमंतु खेती, ए और बी दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो वैसी खेती जो एक जगह से दूसरे जगह पर घूम घूम कर की जाती है उन्हें घूम घूम कर किया जाता है, उसको झूम की खेती भी कहते हैं और उसी को घुमंतु की खेती भी कहते हैं। यानी यहाँ पर सी एक और ऑप्शन आया हुआ है जिसमें ए और बी दोनों है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ? पंद्रह नवंबर अठारह सौ बहत्तर ईस्वी, पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए बिरसा मुंडा का जन्म ये भी आप कहिए बहुत ही आसान है, लेकिन ये जेएसएससी में बार बार पूछ दिया जाता है, ठीक है। तो बिरसा मुंडा का जो जन्म था वो आपका पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को हुआ था। इसी के आधार पर जो है यहाँ पर झारखंड राज्य का गठन भी जो है नवंबर में ही किया गया है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, बिरसा मुंडा के माता पिता का नाम क्या था? बिरसा मुंडा के माता पिता का नाम क्या था? बिरसा मुंडा को आप लोग देख लीजिए, कर्मी मुंडा आ, माता का नाम और पिता का नाम सुगना मुंडा, माता का नाम सुगना मुंडा और पिता का नाम कर्मी मुंडा, माता का नाम सुगना मुंडा, पिता का नाम कर्मा मुंडा क्या था, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आ, माता का नाम कर्मी मुंडा था और पिता का नाम सुगना मुंडा, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। बिरसा मुंडा का नोट्स आप लोग जरूर देख लीजिएगा। बिरसा मुंडा को कब गिरफ्तार किया गया? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, अठारह सौ पंचानवे ईस्वी या अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। बिरसा मुंडा को कब गिरफ्तार किया गया था, ठीक है। देखिए यहाँ पर बिरसा मुंडा को जो अंग्रेजों के द्वारा गिरफ्तार किया गया था वो आपको अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किया गया था। बिरसा मुंडा जेल से कब लौटे? जब उन्हें जेल में दे दिया गया तो उसके बाद वह जेल से कब लौटे? अठारह सौ पंचानवे ईस्वी, अठारह सौ संतानवे ईस्वी, अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी या डी में आपका है कोई नहीं, ठीक है। तो दो वर्ष के बाद यहाँ पर बिरसा मुंडा जेल से वापस लौटे, यानी अठारह सौ संतानवे इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बिरसा राज का प्रतीक दिया गया। बिरसा राज का प्रतीक क्या है? सफ़ेद झंडा, लाल झंडा, काला झंडा या कोई नहीं, ठीक है। क्या है आपका? तो बिरसा राज का जो प्रतीक दिया गया है वो आपका यहाँ पर सफ़ेद झंडा है, ठीक है। क्या है? सफ़ेद झंडा। बिरसा मुंडा की मृत्यु कैसे हुई? हैजा से, कैंसर से, बुखार से या कोई नहीं, ठीक है। तो बिरसा मुंडा की जो मृत्यु हुई थी वो आपको यहाँ पर हैजा से हुआ था, ठीक है। किससे हुआ था? हैजा से हो गया था। और कब? तो 1900 ईस्वी में। संथाल विद्रोह शुरू हुआ। संथाल विद्रोह कब शुरू हुआ? 30 जून 1855, 30 मई अठारह सौ बासठ, 30 अगस्त अठारह सौ बहत्तर, उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ बावन, ठीक है। तो 30 जून 1855 ईस्वी को संथाल विद्रोह यहाँ पर हुआ था। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? सिंधु, नीलांबर पीताम्बर या कोई नहीं, ठीक है। तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? यहाँ पर सिंधु ने किया। संथाल विद्रोह में सिंधु के साथ और कौन कौन शामिल थे? कान्हू, चांद, भैरव या सभी, ठीक है। तो संथाल विद्रोह में सिंधु के साथ जो थे कान्हू भी थे, चांद भी थे और भैरव भी थे, यानी इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी सभी हो जाएगा। संथाल विद्रोह का राजा कौन था? सिंधु, कान्हू, चांद और भैरव। कौन था इसका राजा, ठीक है। तो संथाल विद्रोह का राजा जो था वो सिंधु था, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए नोट्स आपको हम बना दिए हैं कि संथाल विद्रोह का, संथाल विद्रोह में सिंधु, कान्हू, चांद और भैरव थे, ठीक है, चार गो। तो शुरू बार राजा होता है तो सिंधु राजा हो गए, फिर राजा के बाद क्या होता है? मंत्री। तो सिंधु, कान्हू, तो मंत्री कान्हू थे और वहाँ पर चांद को प्रशासक और भैरव को सेनापति चुना गया था, एकदम याद रखिएगा। इसीलिए हमने आपको यहाँ पर नोट्स दे दिया है, पहले राजा, फिर मंत्री, फिर प्रशासक और फिर सेनापति, ठीक है। इस तरह से चलता था वहाँ पर। तो सिंधु पहले थे, फिर कान्हू थे, फिर चांद थे और फिर भैरव थे। तो सिंधु हो गए राजा और यहाँ पर कान्हू हो गए मंत्री और चांद हो गया प्रशासक और भैरव हो गए सेनापति, ठीक है। इसको एकदम अच्छा तरह से देख लीजिएगा। नीलांबर और पीताम्बर ने अंग्रेजों से बदला लेने के लिए किस थाना पर आक्रमण किया था? लेस्लीगंज थाना, शाहपुर थाना, पांकी थाना या कोई नहीं, ठीक है। तो नीलांबर और पीताम्बर ने अंग्रेजों से बदला लेने के लिए आपको जो है यहाँ पर शाहपुर थाना पर जो है हमला किया था। शाहपुर थाना किस जिले में पड़ता है? पलामू, गढ़वा, लातेहार या कोई नहीं। तो शाहपुर थाना जो है आपको यहाँ पर किस जिले में पड़ता है? ये अभी पलामू जिले में वर्तमान में है। विद्रोह।
तो दोस्तों, यदि आप भी अभी तक भी बाजारू किताब के चक्कर में पड़े हुए हैं और वहाँ से प्रैक्टिस सेट बना रहे हैं तो आप अभी के अभी वीडियो देखने के बाद तुरंत छोड़ दीजिए और आप जो है यहाँ पर देखिए जैसे आर टी टेक्स्ट बुक का नोट्स तैयार करने में लग जाइए, क्योंकि वहाँ से आपको कम पढ़ के कम प्रश्न बनता है और अधिक वहीं से प्रश्न आने की संभावना रहती है या आता ही है, ठीक है। तो अगर आप नहीं बना पा रहे हैं तो आप यहाँ से चार सौ निन्यानवे रुपये में नोट्स परचेज करके पढ़ सकते हैं। तो परीक्षा में जाने से दो दिन तीन दिन पहले भी अगर आपको वीडियो मिलता है तो आप यहाँ से नोट्स अवश्य चार सौ निन्यानवे रुपये पाँच सौ रुपये में परचेज करके एक बार अवश्य परीक्षा में जाने से पहले पढ़ लीजिएगा। और बाकी अभी तो समय है, अभी देखिए आप हमारे साथ जुड़िएगा, जिसमें आपको क्या होता है तो आपको पहले नोट्स भेजा जाता है, उसके बाद उसका क्लास दिया जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पर बातचीत करने की पूरी सुविधा दी जा रही है, जिसमें आप जो है, जो क्लास हुआ है उसमें किसी प्रकार का समस्या हो तो आप उससे अवगत हो सके। तो इस तरह की सारी सुविधाएं आपको घर बैठे प्रदान की जा रही है, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार रुपये में। तो आप अभी जुड़ेंगे और ज़रूर जुड़ जाएंगे। धन्यवाद।